जय हिंद दोस्तों, इकोनॉमिक्स क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे उत्पत्ति वृद्धि नियम पर। तो चलिए समझते हैं क्या होता है ये। तो इससे पहले हम थोड़ा सा रिवाइज कर लें कि पहले जो हमने पढ़ा हुआ है उत्पत्ति ह्रास नियम, और हम ये पहले स्टार्टिंग में ही समझ चुके हैं कि उत्पत्ति ह्रास नियम के अंतर्गत ही उत्पत्ति वृद्धि नियम और उत्पत्ति समता नियम दोनों आते हैं। पहले हमने जो समझा है, यदि हमने उसके ग्राफ पर ध्यान दिया है, उसे अच्छे से समझा है और उसकी टेबल को समझा है, तो आपने देखा होगा उसमें तीन स्थितियां आती हैं। प्रथम स्थिति में क्या होता है, जब हम उत्पादन के जो परिवर्तनशील साधन होते हैं उनमें वृद्धि करते हैं, परिवर्तन करते हैं मतलब, और कुछ साधनों को स्थिर रखकर उत्पादन करते हैं, तो पहले जो उत्पादन हमें प्राप्त होता है वह बढ़ती हुई दर से प्राप्त होता है, उसके बाद फिर घटती हुई दर से प्राप्त होता है, उसके बाद तीसरी अवस्था में ये कैसा हो जाता है, ऋणात्मक हो जाता है, मतलब वो जो कुल उत्पादन रहता है हमारा वह घटने लगता है, कम होने लगता है। ये तीन अवस्थाएं हमने उसमें समझी हुई हैं। अब इस जो उत्पत्ति ह्रास नियम है, इसकी यदि हम पहली अवस्था पर ध्यान दें, शुरू में हमने क्या समझ लिया है कि उत्पत्ति वृद्धि नियम और समता नियम दोनों ही किसके अंग हैं, उत्पत्ति ह्रास नियम के। ये बात ध्यान में रखना है। इसके बाद अब यदि हम गौर करें कि ये कहाँ से जुड़े हुए हैं, कहाँ से इसके अंग हैं, तो आप गौर करेंगे कि जो प्रथम अवस्था है जिसमें कि जो कुल उत्पादन होता है वह बढ़ती हुई दर से बढ़ता है, वह होती है प्रथम अवस्था, और उसी अवस्था को कहते हैं उत्पत्ति वृद्धि नियम। ये समझ में आ गया। अब चलिए इसकी परिभाषा पर चलते हैं। सबसे पहले तो क्या परिभाषा है, उत्पादन के एक या एक से अधिक साधनों को स्थिर रखकर परिवर्तनशील साधनों की मात्रा बढ़ाई जाती है। जो शब्द हैं, शब्दों को बड़े ध्यान से हमें पकड़ना है। शब्द हमने पकड़ लिए तो परिभाषा हम एक बार में समझ जाते हैं। देखिए, उत्पादन के एक या एक से अधिक साधनों को स्थिर रखकर परिवर्तनशील साधनों की मात्रा बढ़ाई जाती है, तो प्रारंभ में परिवर्तनशील साधनों की वृद्धि करने के, किसके, जो परिवर्तनशील साधन हैं उनमें वृद्धि करने के अनुपात से अधिक मात्रा में उत्पादन बढ़ता है। उत्पादन में वृद्धि की इस प्रवृत्ति को ही उत्पत्ति वृद्धि नियम कहते हैं। बड़ा ही सिंपल है, समझने का बस तरीका है। समझने के लिए हमें थोड़ा सा एक या दो बार पढ़ना पड़ेगा। दो बार आप पढ़ेंगे, तीसरी बार में गारंटी से समझ में आ जाएगा। बड़ा सिंपल है। उत्पादन के एक या एक से अधिक साधनों को जब हम स्थिर रखते हैं, या हम सीधी सी बात ये करें कि जब हम उत्पादन करते हैं तो कुछ साधनों को स्थिर रखते हैं और कुछ में परिवर्तन करते हैं, और जिन साधनों में परिवर्तन करते हैं, और ये तो लाजमी है कि उत्पादन हमें बढ़ाना है तो साधन भी हमें बढ़ाना पड़ेंगे।
और साधनों में जिस प्रकार से हम वृद्धि करते हैं, मान लीजिए हम एक मजदूर का प्रयोग कर रहे थे, उसके स्थान पर दो मजदूरों का प्रयोग करेंगे, तो हमारा जो अनुपात है कितना किया है हमने, दो गुना किया है, लेकिन इससे जो उत्पादन होगा, उत्पादन मान लीजिए चार गुना हो जाता है, तो किसके, जो साधनों की वृद्धि के अनुपात से अधिक मात्रा में उत्पादन होता है। मतलब कि मान के चलिए एक जो मजदूर है वह दस इकाइयों का उत्पादन कर रहा था, और यदि दो मजदूर हमने लगाए तो उत्पादन कितना होना चाहिए था, बीस होना चाहिए था, लेकिन उत्पादन हो गया है तीस। तो जो अनुपात साधनों का बढ़ाने का है उससे ज़्यादा उत्पादन में वृद्धि हुई है। तो बस उसी वृद्धि को जो प्रवृत्ति है, जो प्रवृत्ति दिखाई गई है उत्पादन की वृद्धि में, उसी को क्या कहते हैं, उत्पत्ति वृद्धि नियम कहते हैं। इतना समझ में आ गया। अब चलिए मार्शल की परिभाषा समझ लेते हैं। मार्शल क्या कह रहे हैं, श्रम तथा पूंजी की मात्रा में वृद्धि करने से सामान्यता संगठन में सुधार होता है, जिसके परिणाम स्वरूप श्रम तथा पूंजी की कार्य कुशलता बढ़ जाती है। क्या हो जाता है कि देखिए, जब हम किसी भी वस्तु का निर्माण करते हैं तो एक फैक्ट्री हमें लगानी पड़ती है, एक उद्योग लगाना पड़ता है, और उस उद्योग में कई सारे साधन लगते हैं। साधन हमने पढ़े हुए हैं, भूमि, पूंजी, श्रम, संगठन और साहस, ये पांच साधन होते हैं। अब परिवर्तनशील कौन से होते हैं सबसे ज्यादा? सबसे ज्यादा परिवर्तनशील होते हैं श्रम और पूंजी। यदि इनकी मात्रा हम बढ़ाते हैं तो जो हमारा संगठन होता है उसमें क्या होता है, सुधार होता है। किस प्रकार से? जिसके परिणाम स्वरूप श्रम तथा पूंजी की जो कार्य कुशलता है वह बढ़ जाती है। अब श्रम जैसे मान के चलिए हमारे पास एक मशीन है, उसकी बड़ी मशीन है जो बड़ा बड़ी मात्रा में, अधिक मात्रा में उत्पादन भी कर सकती है, लेकिन हम उसमें यदि दो मजदूर लगाएंगे, दो मजदूर काम करेंगे तो दो मजदूरों के हिसाब से ही उत्पादन होगा। अब उस, मज, उस जो मशीन है, बड़ी मशीन, उस पर आठ मजदूर काम कर सकते हैं, लेकिन हम दो से काम करा रहे हैं तो उत्पादन तो लाजमी है कि कमी होगा। तो जब यदि हम उसके लेवल का, उसका जो अनुकूलतम संयोग है उसके अनुसार उस पर श्रमिक लगाएंगे, लेबर लगाएंगे, तो क्या होगा, उत्पादन वह अधिक मात्रा में करेगी, जितना वह कर सकती है उसी अनुपात में उत्पादन करेगी। तो कम लगाएंगे तो कम उत्पादन होगा और बढ़ाएंगे मजदूर तो उत्पादन भी बढ़ता जाएगा। जब तक कि उसका अनुकूलतम संयोग नहीं हो जाता है तब तक हमें संख्या उसकी बढ़ानी पड़ेगी। चलिए ये समझ में आ गया। तो इससे क्या हो जाता है, जब हम साधनों, जो हमारा संगठन होता है, संगठन में हम पूंजी लगाते हैं, श्रमिक लगाते हैं, तो संगठन में सुधार हो जाता है और जो श्रमिक रहते हैं और जो पूंजी रहती है उसकी जो कार्य कुशलता होती है वह बढ़ जाती है, इससे उत्पादन में वृद्धि हो जाती है। ये इनका कहने का मतलब है। अब देखिए नियम की हम व्याख्या किस प्रकार से करेंगे। नियम की व्याख्या के लिए मैंने चार पॉइंट लिए हैं और ये चारों पॉइंट आपकी पुस्तक से ही लिए हैं। इन्हें बस समझना है हमें। देखिए यदि आप पूरा पैराग्राफ पढ़ेंगे वो तो आप कंफ्यूज होंगे कि भाई क्या, क्या हो रहा है इसमें, किस प्रकार से व्याख्या हो रही है, हम क्या लिखें। और मैंने इसीलिए उसको किसमें कर दिया है, पॉइंटों में बांट दिया है ताकि आपको आसानी से ध्यान रहे।
अब हम क्या करेंगे, जैसे कि हमारी पूंजी है और श्रम है, इसमें हम परिवर्तन करते हैं, क्योंकि छोटे समय में, अल्पकाल में ये दो ही साधन परिवर्तनशील होते हैं। दोनों में वृद्धि करते हैं तो उससे परिणाम क्या होता है, उसके फलस्वरूप हमारे संगठन पर क्या प्रभाव पड़ता है, जो मार्शल कह रहे हैं, अब वही प्रभाव हमें व्याख्या में लिखना है। क्या होता है कि हम पूंजी और श्रम को यदि बढ़ाते हैं तो उत्पादन के साधनों में वृद्धि से संगठन में सुधार हो जाता है। ये तो बिल्कुल सही बात है कि संगठन में क्या होगा, सुधार होगा, लोगों को अच्छा काम मिलेगा। जैसे कि अब जिस मशीन पर दो व्यक्ति काम कर रहे हैं वहां पर चार करेंगे तो अधिक उत्पादन होगा, तो संगठन में क्या हो जाता है, सुधार हो जाता है। साधनों की कार्यकुशलता में वृद्धि हो जाती है। दूसरा पॉइंट ये रखना, याद रखना है हमें ये। पहले, पहला पॉइंट क्या है, पहले बिंदु में हम लिख सकते हैं कि जो हम पूंजी और श्रम में वृद्धि करते हैं उससे संगठन में सुधार हो जाता है। इसके बाद दूसरा बिंदु क्या कर दिया है, जो साधन रहते हैं हमारे जिनमें हम परिवर्तन करते हैं उनकी कार्य कुशलता में भी वृद्धि हो जाती है, जिससे उत्पादन बढ़ता है। इसके बाद बड़े पैमाने पर आंतरिक एवं बाह्य बचतें प्राप्त होती हैं। अब बचतें किस प्रकार से होती हैं, देखिए, जैसे कि बड़ी मशीन है जिस पर आठ मजदूर काम करते हैं और आठ मजदूरों की जगह हम दो मजदूर लगाए हैं, कम मजदूर से काम करा रहे हैं, तो क्या होगा, उत्पादन का जो कार्य हो रहा है उसमें घिसावट होती है, मशीन का भी मेंटेनेंस आता है तो उसमें खर्च होता है। अब मशीन यदि चल रही है तो उसके तो कल पुर्जे जो घिस रहे हैं उसमें तो खर्च आएगा, उसका जो मासिक खर्च है, रख रखाव का खर्च है, वो क्या है, अधिक भार होता है किस पर, संगठन पर, जिससे क्या होता है, वस्तु की कीमत बढ़ जाती है। अब जो बचत होनी चाहिए थी जिससे उसका, देखिए अब मशीन का, मशीन तो काम कर रही है, वो अपने लगे हुई है चलने में, लेकिन उत्पादन जितना होना चाहिए था उतना उत्पादन वह नहीं दे रही है। क्यों? क्योंकि उस पर मजदूर कितने काम कर रहे हैं, सिर्फ दो, और मजदूर कितने होने चाहिए थे, आठ। मतलब कि अभी छह मजदूरों की और आवश्यकता थी, तब जाके वह अपनी जो स्थिति है उसके अनुसार, मतलब कि उसकी जो क्षमता है उसके अनुसार उत्पादन करेगी। लेकिन मेंटेनेंस में खर्च तो वो ही आएगा जो कि वह कम उत्पादन करे या फिर ज़्यादा उत्पादन करे। तो मेंटेनेंस का जो खर्च है, देखिए हम मजदूरों की संख्या यदि उस पर आठ मजदूर कर, काम करते हैं तो आठ ही लगाएंगे तो भी मेंटेनेंस उतना ही आएगा जितना कि दो मजदूरों करने पर आ रहा है, क्योंकि मशीन तो चल रही है। यही जो बचत होती है, इस प्रकार की बचतें क्या हो जाती हैं, जब हम साधन बढ़ा देते हैं जो कि परिवर्तनशील होते हैं, उन साधनों से ये बाह्य बचतें हमें प्राप्त होने लगती हैं, आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार की। इससे क्या हो जाता है, हमारी जो वस्तु की कीमत रहती है उस पर भी अधिक भार नहीं पड़ता और हमें जो पैसा रहता है वो पैसा बच जाता है, तो उत्पादन में हम वृद्धि कर सकते हैं। स्थिर तथा अविभाज्य साधनों का उचित उपयोग होने लगता है। अब पहले दो मजदूर उस मशीन पर काम कर रहे हैं तो उसका उचित उपयोग हो पा रहा है क्या? नहीं हो पा रहा। जितना उसे उत्पादन करना चाहिए था उतना उत्पादन नहीं कर पा रही है, मतलब कि उसका उचित उपयोग नहीं हो पा रहा है। हम संसाधनों को बढ़ा देंगे, पूंजी और श्रम को बढ़ा देंगे तो फिर उसका अनुकूलतम संयोग हो जाएगा, और उचित उपयोग होने लगेगा। इस प्रकार से उत्पादन में वृद्धि होती है। लेकिन ये वृद्धि भी तभी तक होती है जब तक कि साधनों का अनुकूलतम संयोग नहीं हो जाता। अनुकूलतम संयोग हो जाएगा, उसके बाद फिर कौन सा नियम लग जाएगा? उत्पत्ति ह्रास नियम का। फिर जो उत्पादन है वह घटती दर से बढ़ेगा, ना कि बढ़ती हुई दर से। ये बात ध्यान रखना है, ठीक है। ये तो हो गई है इसकी व्याख्या। अब यदि हम टेबल से समझें तो इन सब का मतलब क्या है कि हम वृद्धि कहाँ तक कर रहे हैं, जहाँ तक कि साधनों का अनुकूलतम संयोग नहीं हो जाता। अब यहाँ पर देखिए, जो टेबल हमने उत्पत्ति ह्रास नियम में बनाई थी वैसी ही टेबल हमें यहाँ पर बनाना है। कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन, तीनों को हमने ले लिया है। लेकिन यहाँ पर हमें ध्यान रखना है इन संख्याओं का। यहाँ पर देखेंगे हमने परिवर्तन किसमें किया है, बाकी के साधन स्थिर हैं, केवल श्रम में परिवर्तन किया है, जिस प्रकार से हमने उत्पत्ति ह्रास नियम में किया था। उसके बाद लेकिन जो कुल उत्पादन दिखाना है वो तो हमें बढ़ते हुए क्रम में दिखाना ही है, साथ साथ जो सीमांत उत्पादन है वो भी बढ़ते क्रम में होना चाहिए, औसत उत्पादन है वो भी बढ़ते क्रम में होना चाहिए। हमारी जो पहली अवस्था थी, पहली अवस्था किस प्रकार की थी? ये जो इस प्रकार से हमने तीन ग्राफ बनाए थे, उसमें ये ग्राफ बने हुए थे तीन। ये था हमारा एवरेज प्रोडक्शन, ये था मार्जिनल प्रोडक्शन और ये था टोटल प्रोडक्शन। इस प्रकार के ग्राफ बने थे। एक यहाँ से ये जो पोजीशन बन रही थी जहाँ पर तीनों ही बढ़ रहे थे, क्या बढ़ रहे थे? कुल उत्पादन भी बढ़ती हुई दर से बढ़ रहा था, सीमांत उत्पादन भी बढ़ रहा था और औसत उत्पादन भी बढ़ रहा था। ये तीन स्थितियाँ थी। तीनों में से आज जो उत्पत्ति वृद्धि नियम है ये केवल इतना ही है, बाकी ये सारा जो है इसको भूल जाइए। उत्पत्ति ह्रास नियम की जो पहली अवस्था है उसे ध्यान रखिए तो हमारा उत्पत्ति वृद्धि नियम याद हो जाएगा। उसके बाद टेबल में अब हमें जो जहाँ तक वृद्धि हो रही थी वहाँ तक के आंकड़े लेना है, उस टेबल के नहीं लेना है, आंकड़े दूसरे लिए हैं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएँगे। अब देखिए पहली इकाई पर उत्पादन कितना हो रहा है, दस। कुल उत्पादन कितना है, दस इकाइयों का। मार्जिनल उत्पादन क्या, मार्जिनल प्रोडक्शन क्या होता है, सीमांत उत्पादन। अगली इकाई में से पिछली इकाई को घटा देते हैं, तो यहाँ पर अगली इकाई तो दस ही है, पिछली इकाई क्या है, शून्य। दस में से शून्य जाएगी तो सीमांत उत्पादन कितना आ गया, दस आ गया। एवरेज प्रोडक्शन क्या होता है, औसत उत्पादन। हम परिवर्तनशील साधनों का कुल उत्पादन में भाग दे देते हैं तो हमारा एवरेज प्रोडक्शन आ जाता है।
दस में एक का भाग देंगे कितना आएगा, दस ही आएगा। मतलब पहली जो संख्या है वो तीनों की समान होगी, कुल उत्पादन भी समान होगा पहली इकाई पर, मार्जिनल प्रोडक्शन भी समान होगा और औसत उत्पादन भी क्या होगा, समान होगा, तीनों ही बराबर होंगे। दूसरी इकाई पर देखिए कुल उत्पादन कितना हो गया है चौबीस, वृद्धि कितनी हुई है चौदह की। यदि हम चौबीस में से दस घटाएंगे तो कितना निकल के आएगा चौदह, तो सीमांत उत्पादन कितना हो गया चौदह हो गया। इसके बाद चौबीस में भाग देंगे दो का तो ये औसत उत्पादन बारह निकल के आ जाएगा। इसी प्रकार तीसरी इकाई पर हमारा उत्पादन हो गया है अड़तालीस इकाइयों का। अड़तालीस इकाइयों में यदि हम अड़तालीस में से चौबीस घटाएंगे तो कितना निकल के आया चौबीस, तो ये हो गया हमारा सीमांत उत्पादन। और यदि हम तीन का भाग दे देंगे अड़तालीस में, मतलब कि परिवर्तनशील साधनों का कुल उत्पादन में भाग दे देंगे तो औसत उत्पादन सोलह आ जाएगा। इसी प्रकार से ये टेबल बनी हुई है। इतना समझ में आ गया। अब इसमें हमें करना तो कुछ है नहीं, ग्राफ में दिखा देंगे, समझ तो हम पहले ही चुके हैं कि वृद्धि नियम क्या होता है, तो हमें बढ़ते हुए क्रम में दिखाना है। अब यदि आप, यदि इसमें जो ग्राफ हमारा इस प्रकार से भी बना दोगे, ऊपर वाला हमें रखना है सीमांत उत्पादन, क्या रखना है सीमांत उत्पादन, और नीचे वाला हमें क्या रखना है औसत उत्पादन। इस प्रकार से भी यदि आप ग्राफ पर शो कर दोगे तो आपका आंसर जो है वो गलत नहीं होगा। और यदि आप बेस्ट आंसर लिखना चाहते हो तो फिर क्या करना पड़ेगा, आपकी जो पांच इकाइयां हैं और जो भी आंकड़े आपके कुल उत्पादन के, सीमांत उत्पादन के और औसत उत्पादन के निकल के आ रहे हैं, उन्हें आप ग्राफ पर प्रदर्शित करोगे तो भी वो इसी प्रकार से आपको नजर आएंगे, यही व्यवहार करेंगे। आप चाहे तो इनको करके देख लीजिए, लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, फिर जो ग्राफ है उस ग्राफ को ध्यान देना पड़ेगा। यहां पर देखिए, यदि आप इस प्रकार से बीस बीस के आंकड़े लोगे, यहां पर बाय एक्सिस पर बीस बीस में दर्शाओगे तब जाके आपका एक सौ बीस तक कवर हो पाएगा। इसमें तो आप पाँच पाँच के ले लोगे तो भी कवर हो जाएगा। इसमें देखिए दस, बारह, सोलह, बीस, चौबीस, ये बहुत कम है। यदि हम इसको बनाएंगे तो ये किस प्रकार से बनेगा, इस प्रकार से बन जाएगा। यहां पर बिल्कुल जो दस, अब जैसे ये बीस बीस में लिया था हमने, दस यहां हो जाएगा। फिर अब दस के आसपास ही घूम रहे हैं पूरे, तो इस प्रकार से ये क्या बन जाएगा, हमारा औसत उत्पादन बन जाएगा। और ये थोड़ा सा किसमें आ जाएगा, थोड़े अंक ज्यादा बढ़ रहे हैं, इसमें दस दस में ले लेंगे हम तो भी बढ़ जाएगा। ये कहाँ तक है, हाईएस्ट चालीस तक है, तो चालीस ये हो गया है हमारा यहीं पर। अब चालीस को यदि हम यहाँ से इस प्रकार से दिखाएंगे तो ये बन जाएगा। और कुल उत्पादन जो है वो बढ़ती हुई दर से, इसको हम यहाँ से दिखाएंगे तो वो थोड़ा सा ऐसा बनेगा।
तो हमें क्या करना है, यदि इस प्रकार से दिखाना है तो जो आंकड़े हैं, आंकड़े हमें या तो पाँच पाँच में लेना पड़ेंगे तब जाके हम बना पाएंगे, या फिर दस दस में लेना पड़ेंगे तब जाके बना पाएंगे। तो बोर्ड पे इतनी जगह है नहीं। यदि आप इस प्रकार से भी ग्राफ को ड्रॉ कर दोगे तो भी गलत नहीं होगा, और इस प्रकार से भी बनाओगे तो भी गलत नहीं होगा, दोनों ही आपके ग्राफ सही होंगे। बस ध्यान ये रखना है कि जो आप टेबल में दिखा रहे हो, यहाँ पर देखिए कुल उत्पादन क्या होना चाहिए, सबसे ऊपर होना चाहिए जिस भी बिंदु से आप शो कर रहे हो, मतलब पहली इकाई पर कितना है, दस है, तो दस से आप स्टार्ट करोगे, सबसे ऊपर होना चाहिए। और जो सीमांत उत्पादन है वह औसत उत्पादन से अधिक होगा। इसमें अधिक क्यों होगा, क्योंकि हम परिभाषा में क्या पढ़ रहे हैं कि जो कुल उत्पादन है वह बढ़ती हुई दर से बढ़ रहा है, बढ़ती हुई दर से बढ़ रहा है मतलब कि सीमांत उत्पादन बढ़ता जा रहा है। तो इसे जो सीमांत उत्पादन का ग्राफ है वह औसत उत्पादन से हमेशा अधिक रखना है। मैंने नीचे रख दिया है औसत उत्पादन का और सीमांत उत्पादन का ऊपर रख दिया है, ठीक है। इसके बाद हमें कुछ भी नहीं करना इस नियम में, बस इसी नियम की हमें व्याख्या करनी थी। अब इसके बाद क्या करना है, लागू होने के कारण भी लिख देना है कि लागू क्यों होता है। तो जो हम व्याख्या में समझ चुके हैं बस वही बात हमें पॉइंटों में करके लिखनी है। पॉइंट क्या बना दिए हैं, साधनों का अनुकूलतम संयोग हो जाता है। क्या हो जाता है, देखिए जब हम वृद्धि करते हैं, जैसे हमने पहले समझ लिया कि एक मशीन है, एक मशीन पर मान लीजिए आठ आदमी यहाँ पर काम कर सकते हैं, आठ आदमी काम करने की इस पर जगह रहती है, मतलब कि आठ आदमी इसको ऑपरेट कर सकते हैं। लेकिन यदि हम एक मजदूर से काम करा रहे हैं तो ये तो लाजमी है कि उत्पादन कम होगा। जहाँ पर आठ आदमी काम करने चाहिए वहाँ पर एक करेगा तो उत्पादन कम होगा। धीरे धीरे हम इसकी संख्या बढ़ाते जाएंगे, दो कर देंगे तो उत्पादन भी बढ़ जाएगा, तीन कर देंगे तो फिर उत्पादन और बढ़ जाएगा, चार कर देंगे तो उत्पादन और बढ़ जाएगा। कहाँ तक बढ़ाएंगे ये संख्याएं हम, आठ तक बढ़ाएंगे, क्योंकि अनुकूलतम संयोग कितना है इसका, आठ है, मतलब कि एक मशीन पर आठ व्यक्ति काम कर सकते हैं। आठ से ज्यादा करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, ये बिगड़ जाएगा, जो अनुकूलतम संयोग है वो बेकार हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। इससे क्या होगा, उत्पादन पर फर्क पड़ेगा, उत्पादन फिर घटने लगेगा, मतलब घटती हुई दर से बढ़ने लगेगा, और घटती हुई दर से बढ़ने लगेगा तो फिर कौन सा नियम लागू हो जाएगा, उत्पत्ति ह्रास नियम का, ठीक है। अब इसके बाद देखिए दूसरा क्या है, स्थिर साधनों का आकार बड़ा होना। ये जो स्थिर साधन होते हैं जैसे कि भूमि हुआ, बड़ी मशीन हुई, ये क्या है, स्थिर है। इनमें जब तक कम साधन रहेंगे तब तक ये कम उत्पादन ही करेंगे, और जब तक हम इनकी जो कम साधन रहते हैं हमारे, जैसे कि परिवर्तनशील साधन है, इनकी संख्या जब तक बढ़ाएंगे नहीं तब तक उत्पादन में भी वृद्धि नहीं होगी। तो इन पर हमेशा अधिक श्रमिक ही लगाएंगे तब जाके इनका जो उत्पादन करने की क्षमता है वह हमें प्रॉपर मात्रा में प्राप्त होगी। इसलिए क्या होगा, ये हम स्थिर साधनों का जो आकार है उसको हम परिवर्तनशील साधनों के जो अनुकूलतम संयोग है तब तक बराबर नहीं करेंगे तब तक उत्पादन नहीं बढ़ेगा। तो इस नियम में क्या करना है, हमें साधनों, स्थिर साधनों की संख्या बढ़ानी है। कब तक बढ़ानी है? जब तक कि अनुकूल संयोग प्राप्त ना हो जाए। कौन सा संयोग? अनुकूलतम संयोग। इसमें इसी बात को ध्यान रखना है, अनुकूलतम संयोग हमने प्राप्त कर लिया, उसके बाद हमें श्रमिकों की संख्या या फिर पूंजी बढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। जब तक ये प्राप्त नहीं होगा तब तक ये नियम लागू होगा, और ये प्राप्त हो जाएगा उसके बाद उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए बड़े पैमाने पर उत्पत्ति की बचतें होती हैं। जो बात हमने यहाँ पर समझ लिया है, बचतें किस प्रकार की, जो हमने स्टार्टिंग में समझ लिया था कि मशीन के जो रखरखाव आता है उस पर खर्च होता है, और एक मजदूर लगा रहे हैं तो उत्पादन भी कम होगा, लेकिन जो मेंटेनेंस चार्ज है वो तो उतना ही आएगा जितना उसका आना चाहिए। इसलिए ये जब हम संख्या बढ़ा देते हैं, अनुकूलतम संयोग करने लगते हैं, तो हमारा उत्पादन भी बढ़ जाता है और जो बचतें हो रही हैं वो भी बढ़ जाती हैं। कैसे? देखिए, अब मान लीजिए उस पर सौ रुपये खर्च आ रहा है, अब चाहे एक मजदूर काम करे तो भी सौ रुपये ही खर्च आएगा, चाहे आठ मजदूर काम करें तो भी सौ रुपये ही खर्च आएगा। लेकिन एक मजदूर यदि काम करेगा तो मान के चलिए दस इकाइयों का उत्पादन हो रहा है, और आठ मजदूर यदि काम कर रहे हैं तो मान लीजिए आठ सौ इकाइयों का उत्पादन हो रहा है। तो यहाँ प्रॉफिट है कि यहाँ प्रॉफिट है? प्रॉफिट कहाँ पर होगा? जहाँ पर उत्पादन ज्यादा होगा। यहाँ पर दस इकाइयों का उत्पादन हो रहा है और खर्च आ रहा है सौ, तो जो बचत तो हो ही नहीं रही है, ऊपर से क्या आ रही है, लागत बढ़ रही है। तो यहाँ पर बचत भी हो रही है और हमारे, हमें प्रॉफिट भी हो रहा है। तो ये हो जाता है। इससे क्या हो जाता है, फिर हमारा जो उत्पादन है वो अधिक होने लगता है, लाभ जो लाभ है वह मिलने लगता है कि जो कि आंतरिक बचतों से पहले हमें नहीं मिल रहा था। ठीक है, ये तीन कारण हैं इसके लागू होने के। तीन कारण हैं, तीनों ही आपस में मिलते हैं, तीनों में ही एक ही बात रहती है लगभग। हमें बस ध्यान रखना है कि उस बात को हमें प्रूव किस प्रकार से करना है। साधनों का अनुकूलतम संयोग, इसमें क्या प्रूव करना है, इसमें ये बताना है हमें कि हम ये नियम तभी लागू होगा जब तक कि जो संयोग है, कौन सा संयोग, अनुकूलतम संयोग नहीं हो जाता। जब तक जो परिवर्तनशील साधन है वो कम रहेंगे तब तक हम उसकी मात्रा में वृद्धि करते रहेंगे, और जब अनुकूलतम संयोग मिल जाएगा उसके बाद वृद्धि नहीं करेंगे, नहीं तो फिर उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो जाएगा। स्थिर साधनों का आकार बड़ा होना, इस पर अधिक मजदूर काम कर सकते हैं, लेकिन हम कम मजदूर लगाएंगे तो उत्पादन कम होगा, लेकिन परिवर्तनशील साधनों में हम वृद्धि करते जाएंगे। कब तक वृद्धि करेंगे? जब तक अनुकूलतम संयोग नहीं मिल जाता तब फिर ये नियम लागू होगा, और इससे अधिक करेंगे तो फिर उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो जाएगा।
बड़े पैमाने पर बचतें होने लगती हैं, ये समझ लिया है। इस प्रकार से तीनों पॉइंट लिख देंगे। नियम के यदि क्षेत्र पूछे जाते हैं तो ये देखिए सभी जगह पर लागू होता है, लेकिन आधुनिक जो अर्थशास्त्री हैं वो ये कहते हैं कि जो औद्योगिक क्षेत्र है उसमें ये अधिक मात्रा में काम करता है, वहाँ ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पर जो परिवर्तनशील साधन होते हैं वो अधिक मात्रा में या अनुकूल तरीके से उनमें हम कमी या फिर वृद्धि कर सकते हैं। अब देखना है मुख्य जो है इस नियम की वो है सीमाएं, जो मुख्य तरीके से पूछी जाती हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न बहुत घुमा फिरा कर पूछा जाता है ये, तो इनको समझना बहुत जरूरी है। आपने नियम समझ लिया, नियम नहीं पूछा जाता है, बहुत कम पूछा जाता है। पूछा जाएगा तो उत्पत्ति ह्रास नियम पूछा जाएगा, क्योंकि उसके अंतर्गत उत्पत्ति वृद्धि नियम भी आ जाता है और उत्पत्ति समता नियम भी आ जाता है। और भाई जो पूछने वाला है वो तो कुछ भी पूछ सकता है, लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट इसका जो है वो है इसके दोष या इसकी सीमाएं, तो इन्हें याद रखना है। अब ये देखिए इसकी सीमाएं क्या-क्या हैं। पहली तो सीमा इसकी ये है कि जो परिवर्तनशील साधनों की इकाइयां हैं स्थिर साधनों की तुलना में छोटी होंगी, कम होंगी, तब तो ये नियम लागू होगा, अन्यथा फिर उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो जाएगा। किस प्रकार से छोटी होंगी, मतलब कि देखिए अब ये मशीन क्या है, स्थिर साधन है, इस पर कितने व्यक्ति काम कर सकते हैं, आठ। परिवर्तनशील साधनों की इकाइयां कैसी हो, इसमें कम हो, जैसे एक दो तीन चार, ये आठ से कम है। मजदूर काम कितने कर सकते हैं, आठ कर सकते हैं, लेकिन हम एक दो तीन चार इस प्रकार से मजदूर लगाएंगे तब तक तो ये नियम लागू होगा, वृद्धि नियम। जब ये संयोग मिल जाएगा उसके बाद फिर कौन सा नियम लागू हो जाएगा, उत्पत्ति ह्रास नियम। तो ये इसकी सीमा है। क्या सीमा है कि परिवर्तनशील साधनों की इकाइयां स्थिर साधनों की तुलना में छोटी होना चाहिए, तभी तक ये नियम लागू होगा। यहाँ पर जो स्थिर साधन है हमारा मशीन है, उस पर आठ मजदूर काम कर सकते हैं, लेकिन आठ मजदूरों की तुलना में हम एक दो तीन चार इस प्रकार से लगा रहे हैं, मतलब कि आठ से कम लगा रहे हैं, तो स्थिर साधनों की तुलना में हम क्या ले रहे हैं, छोटी इकाइयां ले रहे हैं, इसलिए ये नियम लागू हो रहा है। दूसरा है, यह सदैव क्रियाशील नहीं रहता है, जब तक ही रहता है जब तक कि आदर्श संयोग रहता है, उसके बाद फिर उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो जाएगा। कौन सा संयोग, अनुकूलतम संयोग। आदर्श संयोग, अनुकूलतम संयोग दोनों एक ही बात है। मतलब जिस मशीन पर आठ व्यक्ति काम कर रहे हैं, हम आठ व्यक्ति तक, मतलब कि जो मजदूरों की संख्या है यहां तक आठ, आठ तक तो बढ़ा सकते हैं, उसके बाद बढ़ाएंगे तो फिर उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो जाएगा। केवल जब तक संयोग नहीं मिलेगा, आदर्श संयोग नहीं मिलेगा या फिर अनुकूलतम संयोग नहीं मिलेगा, तब तक ही यह उत्पत्ति वृद्धि नियम लागू होगा। और जब संयोग मिल जाएगा तो उसके बाद उत्पत्ति ह्रास नियम लागू हो जाएगा। ये क्या था, उत्पत्ति वृद्धि नियम था।
ज़्यादा कुछ है नहीं, बस हमें समझना है। सम, जितने अच्छे तरीके से हम समझ सकते हैं उतने अच्छे तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको एक बार में क्लियर हो जाए। यदि फिर भी नहीं क्लियर होता है तो कमेंट बॉक्स हमेशा खुला ही रहता है, आप कमेंट कीजिए, हम एक बार फिर से क्लास ले लेंगे। चलिए तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।